स्कूल का नाम जीवन, कक्षा 40 वी, कक्षा की सभी छात्र 40 वर्ष के उपर के हैं, क्लास टीचर ने अटेंडेंस लिना प्रारम किया क्रोद, इगो, स्ट्रगल, इर्षा, पच्टावा, चिंता, उदासी, इच्छा, मरी हुई इच्छा, निराशा, चिर्ड, मंतली EMI, फ्यूचर टेंशन, कर्ष्ट, बादा, फिक्र, समस्या, अस्तिर्था, आलोचना, लालच, घमंड, आदा ग्यान, खुशी, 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 मन की शांती, संतोष, पून ग्यान, ग्यान, प्यार, आशा, धहरे, उधारता, इमानदारी, अभार, विश्वास, वफादारी, दोस्तों, क्या ये आज का सच नहीं है, कि केवल नेगेटिव गुण ही क्यों मौझूद है, क्यों सारे पॉजिटिव गुण, अनुपस्तित, यानि एपसंट हो चुके है, पेड़ों को देखो, पक्षियों को देखो, बादलों को देखो, चांद सितारों को देखो, सारे अस्तित्व को देखो, और अगर आपके पास आखे है, तो आपके देखने में सक्षम होगे, कि पूरा अस्तित्रिय, पूरा ब्रहमान खुश है, सब कुछ बस खुश है, पेड़ बिना किसी कारण की खुश है, वे प्रदानमंत्री या राश्पती बनने नहीं जा रहे हैं, और ना ही वे अमीर बनने जा रहे हैं, और ना ही उनके पास कभी बैंक बैलेंस होगा, फूलों को देखिए, बिना किसी कारण के खुश है, और आप विश्वस्नी हैं, देखिए मैं आपको आपके कारण को करने से रोक नहीं रहा हूँ, आपकी प्रगती में भी कोई बादा नहीं डाल रहा हूँ, बस आपको यह समझा रहा हूँ, कि आप जो भी कारे कर रहे हैं, उसे मस्ती में आनंद के साथ कीजिए, फिर चाहे सफलता मिले, या विफलता उस परम पिता परमेश्वर का प्रसाद समझ के स्विकार कीजिए, फिर देखिए का आपके जीवन में चारों तरफ अन्द यानंद होगा, जीवन जीना बहुत सरल है, लेकिन कई लोग इस सरलता को बहुत ही मुश्किल बना लेते हैं, आप मत बनाईए, यदि आप खुद पर भुरोसा रखते हैं, तो यह आपकी ताकत बन जाती है, लेकिन यदि आप दूसरों पर भुरोसा रखते हैं, तो यह आपकी कमजोरी भी बन जाती है, यादि व्यक्ति सीखना चाहे तो अपनी प्रतेक भूल से कुछ ना कुछ अच्छा जरूर सीख सकता है सफलोग वह नहीं होते जो गलती नहीं करते बलकि सफलोग वह होते हैं जो जीवन में एक ही गलती कभी दो बार नहीं करते कई बड़ सोचता हूँ कि आसमान तक पहुंचता हूँ लेकिन जो अपने लक्षे के बारे में सोचता हूँ तो आसमान भी बहुत नीचे नजर आता है अथा है इतना बड़ा सोचो कि आसमान भी छोटा लगने लगे दोस्तों अगर इस वीडियो ने आपके दिल को छुआ हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हमें इस वीडियो के प्रती आपके बहु मुल्ले विचार कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद